गुड इवनिंग, नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel target with Alok में। और पुनः मैं एक बार गौरव रंजन आपका अपनी भूगोल की कक्षा में आपका स्वागत करता हूं। हम लोग विश्व मानचित्र पढ़ रहे हैं, विश्व भूगोल पढ़ रहे हैं और उसी विश्व भूगोल में अगला जो आज का एटलस है, आज का जो हमारा कॉन्टिनेंट महाद्वीप है, इस महाद्वीप का नाम है यूरोप महाद्वीप। तो आज हम लोगों को जो चर्चा करनी है वो यूरोप महाद्वीप पर करनी है। यूरोप महाद्वीप को अच्छे से समझना है। चलिए, तो यूरोप महाद्वीप को समझने से पहले एक दो पॉइंट हैं जिनको पहले समझ लीजिएगा। यूरोप महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का विपरीत है। कहने का मतलब ये है कि जो मैंने आपको ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में जो चीज़ें समझाई थी उसका जस्ट विपरीत है। जैसे हमने ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में आपको एक बात लिखाई थी कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप विश्व का एक ऐसा महाद्वीप है जिसमें सबसे अधिक मरुस्थल है, जिसमें सबसे अधिक मरुस्थल है। यहाँ मैं कह रहा हूँ यूरोप महाद्वीप एक ऐसा महाद्वीप है जिसमें एक भी मरुस्थल नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, हमने आपसे कहा था कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप विश्व का एक ऐसा महाद्वीप है जो पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में है, क्योंकि मकर रेखा गुजरती थी ऑस्ट्रेलिया से। ये आपका यूरोप है। यूरोप महाद्वीप एक ऐसा महाद्वीप है जो पूर्ण रूप से उत्तरी गोलार्ध में है। कहां पर है? उत्तरी गोलार्ध में। तो यूरोप महाद्वीप से संबंधित दो बातें। पहली बात कि यूरोप महाद्वीप में एक भी मरुस्थल नहीं है, और दूसरी बात यूरोप महाद्वीप पूर्ण रूप से उत्तरी गोलार्ध में है। तीसरी बात, यूरोप महाद्वीप में विश्व के सर्वाधिक प्रायद्वीप पाए जाते हैं। प्रायद्वीप पेनिनसुला बोलते हैं इंग्लिश में। प्रायद्वीप का अर्थ होता है धरातल का एक ऐसा भाग जिसके चार सॉरी धरातल का एक ऐसा भाग जिसके तीन ओर जल हो, उसको हम प्रायद्वीप पेनिनसुला बोलते हैं। तो यहाँ पर कई सारे प्रायद्वीप हैं। जैसे आपको देखिएगा एक यही दिख रहा है, एक दो तीन, तीन और इसके जल है, स्कैंडिनेवियन प्रायद्वीप है, ठीक ना। एक यहाँ पर ऊपर दिख रहा है, एक ऊपर है रूस में है, एक यहाँ पर जूटलैंड प्रायद्वीप है, एक यहाँ पर है स्पेन और पुर्तगाल में। तो अभी मैं पढ़ाऊंगा स्पेन और पुर्तगाल में आइबेरियन प्रायद्वीप। तो कई सारे प्रायद्वीप हैं यूरोप महाद्वीप में। सबसे पहले आपको तीन पॉइंट याद रखने हैं। पहला पॉइंट ये याद रखना है कि यूरोप महाद्वीप विश्व का एक ऐसा महाद्वीप है जो पूर्ण रूप से उत्तरी गोलार्ध में है। दूसरा पॉइंट आपको याद रखना है, यूरोप महाद्वीप एक ऐसा महाद्वीप है जिसमें सबसे अधिक आ, क्या पाए जाते हैं, प्रायद्वीप पाए जाते हैं, इसलिए प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहते हैं। और तीसरी बात, इसमें एक भी मरुस्थल नहीं है। ये तीन बातें आपको याद रखनी है। अब यूरोप महाद्वीप पे चर्चा करते हैं। सबसे ऊपर से चलते हैं यहाँ से। तो यहाँ पर एक देश है और यहाँ पर जो देश है इस देश का नाम है आइसलैंड। यहाँ पर एक देश है और इस देश का नाम क्या है, आइसलैंड। आइसलैंड की राजधानी जो है वो रेक्जाविक है। आइसलैंड की जो राजधानी है आइसलैंड, देश का नाम क्या है, तो सबसे ऊपर पढ़ रहे हैं हम लोग। यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है आइसलैंड। क्या नाम है? आइसलैंड। और आइसलैंड की जो राजधानी है वो रेक्जाविक, रेक्जाविक, ठीक ना, रेक्जाविक है आइसलैंड की राजधानी, रेक्जाविक, रेक्जाविक भी बोलते हैं, रेक्जाविक भी बोलते हैं, तो रेक्जाविक है। आप देख रहे हैं यूरोप महाद्वीप है, अगर देखा जाए तो यह यूरोप महाद्वीप की सबसे ऊपर राजधानी है, यानी यूरोप महाद्वीप जो है, यूरोप महाद्वीप की सबसे उत्तरी राजधानी कौन से देश की है? तो यूरोप महाद्वीप के सबसे उत्तर में जो देश है वो आइसलैंड है, और यहाँ पर नॉर्वे भी है, स्वीडन भी है, ठीक ना, यहाँ पे फिनलैंड भी है। लेकिन देखा जाए तो नॉर्वे की राजधानी यहाँ पर है ऑस्लो, स्वीडन की राजधानी स्वीडन स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम यहाँ पर है, और फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी यहाँ पर है। तो ये तो राजधानियां यहाँ पर है। देखा जाए तो इन राजधानियों के भी ऊपर रेक्जाविक है। तो कहने का मतलब है कि जो आइसलैंड देश है उसकी राजधानी रेक्जाविक यूरोप महाद्वीप की सबसे उत्तरी राजधानी है। यूरोप महाद्वीप की सबसे उत्तरी राजधानी का नाम बताइएगा रेक्जाविक। किस देश की है? आइसलैंड। चलिए आइसलैंड के जब आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे पानी है, और पानी में यहाँ पर एक आपको सागर याद रखना है, सागर का नाम है नॉर्वेजियन सागर। कौन सा सागर है? तो यहाँ पर एक सागर है, सागर का नाम है नॉर्वेजियन सागर। नॉर्वेजियन सागर के आगे बढ़िएगा तो यहाँ पर एक देश है नॉर्वे, और नॉर्वे के आगे एक देश है स्वीडन। एक देश है नॉर्वे और एक देश है स्वीडन, और स्वीडन के आगे बढ़िएगा तो यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है फिनलैंड, और फिनलैंड के आगे बढ़िएगा तो यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है रूस। चार देश बोले हमने, नॉर्वे, स्वीडन, स्वीडन, फिनलैंड और रूस। नॉर्वे, स्वीडन, नॉर्वे है, स्वीडन है, फिनलैंड है और, और रूस है। यहाँ पर देखिएगा गौर से तो यहाँ से एक रेखा गुजर रही है। इस रेखा का जो नाम है, इस रेखा का नाम है आर्कटिक। रेखा का नाम क्या है? तो इस रेखा का नाम है आर्कटिक वृत्त, और आर्कटिक वृत्त का जो मान है वो है साढ़े छह छह डिग्री एन। आर्कटिक वृत्त का मान कितना होता है? तो आर्कटिक वृत्त का मान होता है साढ़े छह छह डिग्री एन। आपको याद होगा जब मैंने उत्तर अमेरिका महाद्वीप पढ़ाया था, जब उत्तर अमेरिका महाद्वीप से भी आर्कटिक वृत्त गुजरती है। कौन सी वृत्त गुजरती है? आर्कटिक वृत्त। कहाँ से गुजरती थी? तो यू एस ए से और कनाडा से गुजरती थी। यहाँ पर जो आर्कटिक वृत्त है वो चार देशों से होकर गुजर रही है। पूछा जाता है कि यूरोप महाद्वीप के वह कौन कौन से देश हैं जहां से होकर आर्कटिक वृत्त गुजरती है? तो एक देश हो गया आपका नॉर्वे, दूसरा देश हो गया आपका जहां से गुजर रही है स्वीडन, तीसरा हो गया फिनलैंड और चौथा देश हो गया आपका रूस। तो रूस, फिनलैंड, स्वीडन और नॉर्वे, ये चार देश हैं जहां से होकर कौन सी रेखा गुजरती है? आर्कटिक वृत्त गुजरता आपका। और आर्कटिक वृत्त का मान कितना होता है? साढ़े छह छह डिग्री एन। कितना होता है? साढ़े छह छह डिग्री एन। तो साढ़े छह छह डिग्री एन अक्षांश रेखा यूरोप महाद्वीप के चार देशों से गुजरती है, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और आपका रूस। ठीक है, इतनी कहानी हो गई। तब इतनी कहानी हो गई तो आगे बढ़ जाते हैं। नॉर्वे देश, कौन सा देश है? नॉर्वे। तो नॉर्वे जो देश है, नॉर्वे लिखते हैं हम यहाँ पर नॉर्वे।
आप जानते हैं नॉर्वे की राजधानी कहाँ पर है? तो नॉर्वे की राजधानी है वो कहाँ पर है? तो नॉर्वे की जो राजधानी है उस राजधानी का नाम है आस्लो। नॉर्वे की राजधानी आस्लो है। नॉर्वे के बाजू में जो देश है उस देश का नाम है स्वीडन। कौन सा देश है? स्वीडन। और स्वीडन की जो राजधानी है, स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम। नॉर्वे की राजधानी आस्लो है और एक देश है जिसका नाम है स्वीडन, स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम। जो नॉर्वे की राजधानी आस्लो है, यहाँ पर एक पुरस्कार दिया जाता है और इस पुरस्कार का नाम है शांति, शांति का नोबेल पुरस्कार, शांति का नोबेल पुरस्कार। तो शांति का नोबेल पुरस्कार कहाँ पर दिया जाता है? नॉर्वे की राजधानी आस्लो में दिया जाता है। नोबेल पुरस्कार कुल छह क्षेत्रों में दिए जाते हैं। तो यदि एक क्षेत्र है आपका शांति, तो कितने क्षेत्र बचे? पांच। तो जो अन्य पांच नोबेल पुरस्कार हैं, अन्य पांच नोबेल पुरस्कार, जो अन्य पांच नोबेल पुरस्कार हैं यह कहां पर दिए जाते हैं? तो यह स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में दिए जाते हैं। कहां पर दिए जाते हैं? स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम। तो स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में कितने? पांच नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, जबकि एक नोबेल पुरस्कार कहाँ दिया जाता है? नॉर्वे की राजधानी ऑस्लो में। अब नोबेल पुरस्कार देखा जाए तो एक शांति हो गया, पांच अन्य नोबेल पुरस्कार हैं। तो ये पांच अन्य नोबेल पुरस्कार कौन से हैं? तो इसमें एक नोबेल पुरस्कार है आपका साहित्य, एक नोबेल पुरस्कार है आपका चिकित्सा, साहित्य हो गया, चिकित्सा, एक है आपका भौतिक, भौतिकी बोलते हैं, भौतिकी का नोबेल। उसके बाद आपका एक नोबेल है जिसका नाम है रसायन, और एक नोबेल और है आपका जिसका नाम है आपका अर्थशास्त्र। कौन सा नोबेल है? तो एक नोबेल और है और इस नोबेल का नाम है अर्थशास्त्र का नोबेल। तो पांच नोबेल पुरस्कार जो हैं वो स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में दिए जाते हैं, जबकि एक नोबेल पुरस्कार नॉर्वे की राजधानी कहाँ पे दिया जाता है? ऑस्लो। तो एक नोबेल तो पुरस्कार दिया जा रहा है नॉर्वे की राजधानी ऑस्लो में, बकाया सारे जो नोबेल पुरस्कार हैं वो कहाँ पर दिए जाते हैं? स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में दिए जाते हैं। कहाँ दिए जाते हैं? स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम। ठीक ना, इतना क्लियर है। इसके आगे बढ़े, इसके आगे बढ़े तो यहाँ पर एक देश है, देश का नाम क्या है? फिनलैंड। देश का नाम क्या है? फिनलैंड। ये फिनलैंड देश एक ऐसा देश है जिसमें सर्वाधिक मात्रा में झीलें पाई जाती हैं। फिनलैंड एक ऐसा देश है जिसमें सर्वाधिक मात्रा में झीलें पाई जाती हैं। सर्वाधिक मात्रा में झीलें पाए जाने के कारण फिनलैंड देश को झीलों का देश कहा जाता है। तो फिनलैंड जो देश है, इस देश को क्या नाम दिया गया? इस देश को नाम दिया गया झीलों का देश। कौन सा देश?
झीलों का देश। तो झीलों का देश के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? फिनलैंड। यानी फिनलैंड देश में झीलों की संख्या सबसे अधिक है, इसलिए इसे झीलों का देश कहते हैं। किसको? फिनलैंड को। हो गया। फिनलैंड के आगे बढ़ते हैं, देखिएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर हमने यहाँ से स्टार्ट किया था आइसलैंड, आइसलैंड के आगे नॉर्वेजियन सागर, नॉर्वेजियन सागर के आगे नॉर्वे, नॉर्वे के आगे स्वीडन, स्वीडन के आगे यहाँ पर एक खाड़ी है Gulf of Bothnia, Gulf of Bothnia, और गल्फ ऑफ बोथनिया के बाद एक देश है फिनलैंड। अब नीचे आना है, जब नीचे आएंगे तो यहाँ पर तीन देश आपको देखना है। एक यहाँ पर मैं ब्लू कलर से लिखता हूं, एक यहाँ पर है जिसका नाम है एस्टोनिया, एक यहाँ पर है जिसका नाम है लाटविया, और एक यहाँ पर है जिसका नाम है लिथुआनिया। एस्टोनिया, लाटविया, लिथुआनिया, कौन से तीन देश हैं? एक देश का नाम है एस्टोनिया, एक देश का नाम है लाटविया और एक देश का नाम है लिथुआनिया। ये तीन जहां पर देश हैं, यहाँ पर जो आपको पानी दिख रहा है, ये पानी जो है, ये पानी का एक नाम है और इस जल का नाम जो है, यहाँ पर एक सागर है और इस सागर का नाम है बाल्टिक सी, बाल्टिक सागर। कौन सा सागर है? सॉरी, तो यहाँ पर एक सागर है, सागर का नाम क्या है? बाल्टिक सागर। तो तीन देश हैं, एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। कौन से तीन देश हैं? मैं यहाँ पे बना दे रहा हूं, तीन देश हैं। आ, आपको क्रम से लिखना है। एक देश का नाम है एस्टोनिया, एक देश का नाम क्या है? एस्टोनिया, एस्टोनिया। दूसरे देश का नाम है लाटविया, एस्टोनिया, लाटविया, और एक देश का नाम है लिथुआनिया, लिथुआनिया। तो एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया ये तीन देश हैं। और जहाँ पे तीन देश हैं, यहाँ पर पानी है, और यहाँ पर जो पानी है, इस पानी का एक नाम है और इस पानी का जो नेम है वह है आपका बाल्टिक सागर। कौन सा सागर है यहाँ पर? तो यहाँ पर एक सागर है और इस सागर का नाम है बाल्टिक सागर। कौन सा सागर है? बाल्टिक सागर है। तो चूंकि एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया देश जो हैं वो बाल्टिक सागर के किनारे हैं। बाल्टिक सागर के किनारे होने के कारण इन तीनों देशों को नाम दिया जाता है बाल्टिक कंट्री। क्या नाम दिया जाता है? तो इन तीनों देशों को नाम दिया जाता है बाल्टिक, बाल्टिक देश, बाल्टिक कंट्री। आपसे पूछा जाता है बाल्टिक कंट्री के नाम से कौन से देश फेमस हैं? तो बाल्टिक कंट्री के नाम से तीन देश फेमस हैं, एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। कौन से तीन हैं? एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। अब कई बार क्या होता है, इसी का क्रम पूछ लिया जाता है कि बाल्टिक देशों में सबसे उत्तर में कौन है, तो मैंने आपको अनगिनत बार बताया है कि ऊपर वाला उत्तर होता है, तो ये सबसे उत्तर में हो गया और लिथुआनिया क्या हो जाएगा, सबसे दक्षिण में। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि बाल्टिक सागर का कौन सा क्रम है, उत्तर से दक्षिण, यानी बाल्टिक देशों में सबसे उत्तर में एस्टोनिया है, उसके दक्षिण में लाटविया और सबसे दक्षिण में लिथुआनिया है। तो आपसे सिंपल सा एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बाल्टिक देश किन तीन देशों को कहा जाता है, तो आप बता दीजिएगा सर एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया को बाल्टिक कंट्री या बाल्टिक देश कहते हैं, ठीक है ना। अब बाल्टिक देशों से आगे बढ़िएगा तो बाल्टिक देशों से अगर आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर एक देश है, देश का नाम है पोलैंड। छोड़ दीजिएगा अभी, इसके बारे में नहीं पढ़ रहे हैं। पोलैंड के आगे बढ़िएगा तो यहाँ पर एक देश है जर्मनी, इसको भी छोड़ दे रहा है। जर्मनी के ऊपर यहाँ पर एक यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है डेनमार्क। क्या नाम है? डेनमार्क है। यहाँ पर बाल्टिक सागर था और यहाँ पर एक सागर है जिसका नाम है नॉर्थ सी। जर्मनी जो है, जर्मनी में यहाँ पर एक नहर बनाई गई है जिसका नाम है कील नहर। जर्मनी में एक नहर बनाई गई है और नहर का नाम है कील, के आई ई एल, कील नहर, ठीक ना। अच्छे समझिएगा, देखिएगा मैं यहाँ बना रहा हूँ, यहाँ पर एक सागर है और इस सागर का नाम है बाल्टिक सागर, ठीक ना। मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ एक, यहाँ पर एक सागर है, सागर का नाम बाल्टिक सागर। यहाँ पर एक देश है, देश का नाम है डेनमार्क। देश का नाम क्या है यहाँ पर? एक देश है, देश का नाम डेनमार्क। और डेनमार्क देश के नीचे, यहाँ पर डेनमार्क देश के नीचे एक देश है, इस देश का नाम है जर्मनी। और जर्मनी के अगर आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर एक सागर है, इस सागर का नाम है उत्तर सागर। क्या नाम है इसका? इसका नाम है उत्तर सागर, ठीक ना। तो यदि मान लीजिएगा आपको जल मार्ग के द्वारा, यदि आपको जल मार्ग के द्वारा बाल्टिक सागर से कहाँ जाना है? उत्तर सागर। यदि आपको जल मार्ग के द्वारा बाल्टिक सागर से उत्तर सागर जाना है तो यहाँ पर एक नहर बना दी गई, ठीक है ना। इस नहर के माध्यम से आप चले जाइएगा। तो जो यहाँ पर नहर बनाई गई है, इस नहर का नहर का जो नाम है वो है कील नहर, कील नहर, कील कैनाल, कील नहर जर्मनी में है। कील नहर जर्मनी में है। यह नहर क्या कर रही है? यह नहर करती है बाल्टिक सागर को उत्तर सागर से जोड़ रही है, बाल्टिक सागर को उत्तर सागर से जोड़ रही है। पहला क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कील नहर कहाँ पर है? तो कील नहर जो है वो आपकी जर्मनी में है। अब उत्तर सागर, उत्तर सागर का जो क्षेत्र है जर्मनी के तट का, उत्तर सागर के क्षेत्र को एक नाम दिया जाता है जर्मनी में डोगर बैंक। क्या नाम दिया जाता है? गा बना है, मिटा के दूसरा बना देता हूं। इसको नाम दिया जाता है उत्तर सागर के तट को जर्मनी में एक नाम दिया जाता है डोगर बैंक। डोगर बैंक क्या है? यहाँ पर मछली पालन, मत्स्य पालन बहुत अधिक मात्रा में किया जाता है।
उत्तर सागर का तट, उत्तर सागर का तट जर्मनी में, उत्तर सागर का तट जर्मनी में मत्स्य उत्पादन के लिए फेमस है। यहाँ पर मछलियों का उत्पादन बहुत किया जाता है, क्योंकि इसी डोगर बैंक के समीप, यानी यहाँ पर उत्तर सागर के क्षेत्र में जर्मनी में यहाँ पर एक घास पाई जाती है, घास का नाम है प्लैंकटन। कौन सी घास पाई जाती है यहाँ पे? प्लैंकटन घास पाई जाती है। और यह प्लैंकटन घास जो है यह मछलियों का मुख्य भोजन माना जाता है। मछलियों का मुख्य भोजन है, मछलियों का मुख्य भोजन प्लैंकटन घास है जो यहाँ पर पाई जाती है, इसलिए यहाँ पर मछलियों की संख्या अधिक है। मछलियों की संख्या अधिक, इसलिए यहाँ पर क्या किया जाता है, पर्याप्त मात्रा में मत्स्य पालन किया जाता है, मत्स्य पालन किया जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि डोगर बैंक जाना जाता है, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए मत्स्य पालन के लिए, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसी प्रकार से क्वेश्चन देगा, जैसे पहले देगा मत्स्य पालन के लिए, दूसरा दे देगा बंदरगाह के लिए, जलयान के लिए, ठीक ना, तीसरा दे देगा जलमार्ग के लिए, ठीक ना। इस प्रकार से चार ऑप्शन बना देगा तो पूछ लिया जाता है। तो याद रखिएगा डोगर बैंक का जो क्षेत्र है, डोगर बैंक है, वो मत्स्य पालन के लिए प्रसिद्ध है। तो अब हम बाल्टिक सागर से उत्तर सागर आ गए, किस नहर के माध्यम से? कील नहर के। अब हम लोग कहाँ? उत्तर सागर। उत्तर सागर से हम लोग आगे बढ़े तो हमने देखा नीचे एक देश है जिस देश का नाम है फ्रांस, और ऊपर हमने एक देश देखा, देश का नाम क्या है? देश का नाम है यूनाइटेड किंगडम। तो यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस, तो ऊपर एक देश है जिसका नाम है यूनाइटेड किंगडम, you के, यू के है यहाँ पर, और यू के के नीचे यहाँ पर एक देश है और इस देश का नाम क्या है? इस देश का नाम फ्रांस, ठीक ना। पूरा है, जर्मनी से सटा हुआ है, जर्मनी से सटा देते हैं। तो यहाँ पर यू के और नीचे कौन सा देश है? फ्रांस। और यू के और फ्रांस से आगे बढ़िएगा तो यहाँ पर एक महासागर है, अटलांटिक महासागर। तो मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, यहाँ पर एक महासागर है और यहाँ पर एक महासागर है जिसका नाम है अटलांटिक, ठीक ना। आपको ये समझना है, इस डायग्राम में नहीं बल्कि यहाँ पर है। कहने का मतलब मेरा ये है कि यदि आप उत्तर सागर से कहाँ जाना चाहते हैं, उत्तर सागर है, यदि आप यदि आप उत्तर सागर से यदि आप उत्तर सागर से अटलांटिक महासागर जाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर एक चैनल है, उस चैनल को पार करना पड़ेगा, और जिस चैनल को आपको पार करना पड़ेगा उस चैनल का नाम है इंग्लिश चैनल। क्या नाम है? यहाँ पर एक चैनल है और इस चैनल का नाम क्या है? इस चैनल का नाम है इंग्लिश चैनल। तो इंग्लिश जो चैनल है वो क्या करती है? उत्तर सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। इंग्लिश चैनल उत्तर सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ रही है, जबकि यूनाइटेड किंगडम को किस देश से अलग कर रही है? फ्रांस। यूनाइटेड किंगडम को किस देश से अलग कर रही है? फ्रांस देश से अलग कर रही है। एक बार फिर से, यदि बाल्टिक सागर से आपको उत्तर सागर आना है तो एक एक नहर बनाई गई, वहां पर नहर का नाम है कील नहर। क्या नाम है? कील नहर। वहां पर एक जलसंधि भी है, तो जलसंधि अभी नहीं बता रहा हूं मैं, फिजिकल वाले मैप में बताऊंगा। तो अभी आपको याद रखना है कील नहर। जब बाल्टिक सागर से उत्तर सागर आना है तो एक नहर पार करनी है, कील नहर। उत्तर सागर से जब आपको अटलांटिक सागर आना है तो किस चैनल को पार करना पड़ेगा? English channel. किस चैनल को पार करना पड़ेगा? तो जिस चैनल को पार करना पड़ेगा उस चैनल का नाम है इंग्लिश चैनल। कौन से चैनल है? English channel. English channel पार करके हम लोग कहाँ पर आ गए? अटलांटिक। अब यहीं पर रुकिएगा। हमने बताया कि जर्मनी में जो उत्तर सागर का क्षेत्र है, उत्तर सागर का जो तट है, वो प्लैंकटन वनस्पति वहां पर अधिक मात्रा में पाई जाती है, इसलिए यह क्षेत्र किसके लिए जाना जाता है? मत्स्य उत्पादन के लिए, मत्स्य पालन के लिए जाना जाता है। इतनी बात हो गई। जो ये क्षेत्र है, इस क्षेत्र को हमने एक नाम दिया, नाम क्या दिया दिया हमने? डोगर बैंक। क्या नाम दिया? Dogger bank. बोलो बाबू, इतनी बात समझ में आई? अगर इतनी बात समझ में आ गई तो आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ते हैं, इसके आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, ठीक है। देखिएगा, इसके आगे बढ़िएगा तो यहाँ पर देखो अच्छे से थोड़ा सा, यहाँ पर एक देश है जर्मनी और यहाँ पर एक देश है फ्रांस। जर्मनी और फ्रांस की बाउंड्री पर यहाँ पर तीन देश हैं, ठीक है ना। जर्मनी और फ्रांस के ऊपर की ओर देखना, उत्तर सागर के किनारे तीन देश हैं। इन देशों के नाम है B E N E L U X. क्या नाम है? B E N E L U X. B E का मतलब क्या होता है? तो बी ई का जो मतलब है, बी ई का मतलब है बेल्जियम देश। बी ई का मतलब क्या है? बी ई का मतलब है बेल्जियम। एन ई का मतलब क्या है? एन ई का मतलब है नीदरलैंड देश, नीदरलैंड। और एल you x का मतलब है, एल you x का मतलब है लग्जमबर्ग। क्या नाम है? लग्जमबर्ग। तो लग्जमबर्ग देश, कौन सा देश है? लग्जमबर्ग, ठीक ना। तीन देश हैं, एक का नाम है बी ई, एक का नाम है एन ई, एक का नाम है L U X, Belgium, Netherland और लग्जमबर्ग। अब बेल्जियम देश की बात करते हैं तो बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स है। बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स है। और इस ब्रुसेल्स में क्या है? तो नाटो का हेडक्वार्टर्स है। नाटो समझते हैं, नाटो एक सैन्य संगठन है, नाटो का हेडक्वार्टर्स है, यानी नाटो का यहाँ पर मुख्यालय है। नाटो का मुख्यालय कहाँ पर है? ब्रुसेल्स। और ब्रुसेल्स कहाँ की राजधानी है? बेल्जियम। नीदरलैंड, नीदरलैंड में आपको दो स्थान याद रखने हैं। नीदरलैंड, जो नीदरलैंड की जो राजधानी है वो एम्स्टर्डम है। नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम।
एम्स्टर्डम। नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम है। इस एम्स्टर्डम में एक कार्य किया जाता है, हीरे की कटाई की जाती है। यहाँ पर हीरे की कटाई का कार्य होता है और हीरे की कटाई के साथ साथ हीरे पर पॉलिश की जाती है, हीरे पर पॉलिश की जाती है, हीरे पर कटाई, हीरे कटाई और हीरे पर पॉलिश का कार्य किया जाता है। जबकि नीदरलैंड का जो दूसरा शहर हमको बताना था उस शहर का नाम है हैग। इस हैग शहर को तो अच्छे से जानते होंगे। इसी हैग शहर में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, हैग शहर। तो हैग शहर किसके लिए फेमस है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, अंतर्राष्ट्रीय, यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, आपको ये बात याद रखनी है। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में भारत का कौन सा व्यक्ति है? तो व्यक्ति का नाम है दलवीर भंडारी। दलवीर सिंह भंडारी जी एक एक हमारे जस्टिस हैं जो वहाँ पर हमारे देश का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो दलवीर भंडारी भारत की ओर से यहाँ पर हैं, तो याद रखना है। ये तीन देश हैं, तीन देशों को याद रखने की ट्रिक है। ट्रिक क्या है? B E N E L U X. B E का मतलब है बेल्जियम, एन ई का मतलब है नीदरलैंड और एल यू एक्स का मतलब है लक्जमबर्ग। पूछे जाते हैं। बी ई का मतलब बेल्जियम और बेल्जियम की राजधानी जो है वो ब्रुसेल्स है। बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स, और इस ब्रुसेल्स की विशेषता क्या है कि यहाँ पर नाटो का मुख्यालय है। दूसरा एन ई, एन ई का अर्थ है नीदरलैंड, और नीदरलैंड में आपको दो शहर याद रखना है, एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम नीदरलैंड की राजधानी है, एम्स्टर्डम नीदरलैंड की राजधानी है, जहां पर हीरे की कटाई और हीरे की पॉलिश का कार्य किया जाता है। जबकि हैग शहर, हैग शहर में क्या है? तो हैग शहर में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है। भारत की ओर से यहाँ पे दलवीर सिंह भंडारी जी है। अगला है लग्जमबर्ग, लग्जमबर्ग की राजधानी लग्जमबर्ग है। अब ये तीन देशों की विशेषता क्या है? ये तीन देशों को यूरोप के निम्न भूमि का देश कहा जाता है। यूरोप के निम्न भूमि का देश कहने का मतलब ये है कि मान लीजिएगा यूरोप में जो देश हैं ये धरातल है, यूरोप के सारे सभी देश इस समान धरातल पर हैं, लेकिन ये जो तीन देश हैं ये समान धरातल से थोड़ा नीचे हैं। जो धरातल है वो धरातल से तीन देश कहाँ पर हैं? नीचे हैं। समान धरातल से नीचे होने के कारण ही, समान धरातल से नीचे होने के कारण ही इन देशों के लिए एक शब्द यूज किया जाता है, low land country of Europe. Low L O W, low land country of Europe, Europe के निम्न भूमि के देश। तो इन तीन देशों को नाम दिया गया, यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, low land L A N D, low land country, C O U N T R Y, low land country of Europe.
Lowland country of यहाँ पर, तो lowland country of Europe, Europe के निम्न भूमि का देश। अभी बताइएगा इस समान धरातल से थोड़ा नीचे है, कहाँ पर? यहाँ पे है, समान धरातल से नीचे है, और किस सागर के किनारे है? उत्तर सागर के किनारे है। किस सागर के किनारे है? उत्तर सागर के किनारे। तो यहाँ पर बाढ़ आने की संभावना भी ज्यादा है, यहाँ पर बाढ़ आने की संभावना भी ज्यादा है। विश्व का सबसे अच्छा महाद्वीप माना जाता है यूरोप, बहुत ज्यादा शांति है। आप देखिएगा जितने भी सूचकांक है हमारा, चाहे प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक हो, चाहे विश्व प्रसन्नता सूचकांक हो, चाहे भ्रष्टाचार विरोधी सूचकांक हो, जितने भी सूचकांक है आप देखिएगा यहीं के देश सबसे आगे रहते हैं। बहुत अच्छे कंट्री है, बहुत डेवलप कंट्री है, ठीक ना। तो एक मैं करंट का क्वेश्चन बताता हूँ, कई बार पूछा जाता है विश्व का सबसे शांत महाद्वीप कौन सा है, तो आपका यूरोप। और सबसे अशांत कौन सा है, तो जो सबसे अशांत महाद्वीप है उसका नाम समझ ही रहे हैं, अफ्रीका है वो, ठीक ना। तो ये तीन देश हैं और इन तीन देशों को यूरोप महाद्वीप के लोलैंड कंट्री कहते हैं, लोलैंड कंट्री ऑफ यूरोप। चलिए इतना हो गया, लोलैंड कंट्री ऑफ यूरोप हो गया बाबू। तो हम इसको अब मिटा दे रहे हैं, मिटाने के बाद आगे बढ़ जाएंगे। अब देखिएगा हम लोग कहाँ पहुंच गए, इंग्लिश चैनल। और इंग्लिश चैनल से हम लोग आगे बढ़ चुके थे, और इंग्लिश चैनल से जब आगे बढ़ेंगे तो इंग्लिश चैनल से आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे कौन सा महासागर है? अटलांटिक। अटलांटिक महासागर से नीचे चलना है तो यहाँ पर एक खाड़ी है, वे ऑफ विस्के, विस्के की खाड़ी बहुत ज्यादा पूछा जाता है। विस्के की खाड़ी कहाँ पर है? तो यूरोप में है। और विस्के की खाड़ी के नीचे यहाँ पर एक देश है, कौन सा? स्पेन। स्पेन नीचे और बाजू में कौन सा है? फ्रांस। तो बिस्के की खाड़ी के किनारे दो महत्वपूर्ण शहर हैं, एक का नाम है फ्रांस और दूसरे का नाम है आपका स्पेन। अब और आगे बढ़िएगा तो यहाँ पर एक देश है, इस देश का नाम क्या है? इस देश का नाम है पुर्तगाल। वास्को डी गामा यहीं का था, पुर्तगाल। पुर्तगाल के और नीचे बढ़िएगा तो यहाँ पर एक नया महाद्वीप स्टार्ट होता है नीचे से, और इस महाद्वीप का नाम है यूरोप। इस महाद्वीप का नाम क्या है? यूरोप। तो यहाँ पर स्पेन और पुर्तगाल के नीचे यहाँ पर एक जलसंधि बना दी गई। मैं ये जलसंधि पढ़ा चुका हूं, जलसंधि का नाम है जिब्राल्टर। तो यहाँ पर ऐसा है, ऐसा बना लेते हैं, ये वाला है, ये वाला आपका पुर्तगाल है, और पुर्तगाल के बाद यहाँ पर आपका स्पेन है, और यहाँ पर नीचे जो महाद्वीप है इस महाद्वीप का नाम है अफ्रीका। कौन सा महाद्वीप है? अफ्रीका। यहाँ पर ऊपर यहाँ पर एक महासागर है जिसका नाम है अटलांटिक महासागर। कौन सा महासागर है? अटलांटिक। तो यहाँ पर एक जलसंधि है, और यहाँ पर जो जलसंधि है इस जलसंधि का नाम है जिब्राल्टर, जिब्राल्टर जल संधि।
कौन सी जल संधि है? जिब्राल्टर जल संधि। तो अटलांटिक महासागर से यहाँ पर एक जल संधि है जिब्राल्टर। जब अटलांटिक महासागर से आप आगे बढ़ेंगे तो जिब्राल्टर जल संधि, और जिब्राल्टर जल संधि के जब आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर एक कौन सा सागर आ जाएगा? भूमध्य सागर। अब आपको इसको अफ्रीका से जोड़ देना। भूमध्य सागर के आगे बढ़ेंगे तो सुएज नहर, और सुएज नहर से कहाँ पहुंच जाएंगे? लाल सागर। लाल सागर के बाद बाबल मंदे जल संधि, और बाबल मंदे जल संधि के बाद कहाँ पहुंच जाएंगे? इंडियन ओशियन। और इंडियन ओशियन से जो पुर्तगाल का निवासी था वास्को डी गामा, वो कहाँ पहुंचेगा? भारत। तो अभी आपको यहाँ पर इतना याद रखना है, बकाया आप यूरोप देखिएगा तो मैं समझा चुका हूँ आपको, दोबारा से एक बार मैं रिवाइज करा रहा हूँ कि यहाँ पर एक जलसंधि है जिसका नाम है जिब्राल्टर जलसंधि। जिब्राल्टर जलसंधि क्या कर रही है? जिब्राल्टर जलसंधि अटलांटिक महासागर को मेरिडियन सी मेरिडियन सी यानी भूमध्य सागर से जोड़ती है। मैं पढ़ा चुका हूँ अफ्रीका में, देख लीजिएगा वहां पर मैंने पढ़ा रहा हूँ आपको कि जो आपकी जिब्राल्टर जलसंधि है, जिब्राल्टर जलसंधि क्या कर रही है। तो जिब्राल्टर जलसंधि करती ये है कि जिब्राल्टर जलसंधि अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है, अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है, जबकि क्या करती है, स्पेन और पुर्तगाल यानी यूरोप महाद्वीप को किस महाद्वीप से अलग करती है? अफ्रीका से। यूरोप या स्पेन या हम महाद्वीप की बात कर लेते हैं सीधी, तो कौन सा महाद्वीप है? अफ्रीका। तो अफ्रीका महाद्वीप को किससे अलग करती है? यूरोप महाद्वीप से, ठीक ना। तो जिब्राल्टर जलसंधि को याद रखना है, जिब्राल्टर जलसंधि यूरोप महाद्वीप को यूरोप महाद्वीप को अफ्रीका महाद्वीप से अलग करती है, जबकि अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है। हम लोग कहाँ पहुंच गए अब? भूमध्य सागर। कहाँ पहुंच गए? भूमध्य सागर। और भूमध्य सागर से आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर एक एक आपको देश मिलेगा इटली। इटली के आगे बढ़ेंगे तो यूनियन सागर, यहाँ पे बढ़ेंगे एजियन सागर, और यहाँ पे बढ़ेंगे काला सागर। तो आज हमने सागर, महासागर और क्या विशेषता ये समझा दी। कल यूरोप का दूसरा पार्ट स्टार्ट करूंगा। जब कल दूसरा पार्ट स्टार्ट करूंगा तो राजधानी, यूरोप में ऐसी विशेषता है कि यूरोप के जो देश हैं उनकी राजधानी किसी न किसी नदी के किनारे बसी हुई है। तो ये आपका होमवर्क है, आपको यूरोप वाला मैप अच्छे से देखेगा और देखेगा प्रत्येक देश की राजधानी किसी न किसी नदी के किनारे, अधिकांश देशों में ऐसा है, ठीक ना। तो नदी और पर्वत ये हम कल यूरोप के समझ लेंगे। तो आज यहीं रखते हैं, इसके आगे कल मिलते हैं, तो इसके आगे कल स्टार्ट करेंगे, ठीक ना। तब तक के लिए thank you, शुभ रात्रि।